दीरे से ऐसे थोड़ी इस्टाइल होनी चाहिए आपकी ताकि इंको लगे एको बड़ी चीज है और जितनी आप सहां से बताते हो मां आप प्रेटे भी जादुगर को देखा है कि अधर वह जादुगर एक दम भी दिखाता है लो वह दीरे दीखाता है लो तो आपनी जादु दिखा रहा हो नहीं आप थोड़ी दीरे इंपदगना चाहिए तो अंदर आपने निकाला इसको ऐसे सामने रखा क्योंकि यह यह सेर्स की तरीके है सेर्स की तरीके क्या कहता कि जब आप उसके सामने पोड़े रखते हो ना तो आदमी उट्रमेटी इंट्रेस्ट होने सुन कर देता है है लोग किया कि आपने सबसे बेले कि कि दो बुन पूर्सी की दो बुन इसमें टेंटेंसर नों यह जोटनी चाहर बीचली और आप अब हमें अबमी शेव्द की कितने कि ना कुट्शे का बंदे की डोज को कैसे देनी पड़ती इसकी आस दोती है बंदे को देखके दिया रखता है लो तो इसकी कोई डॉज नी ओती है इसको देखना पढ़ता है कि अगले बड़ा किपना नेगिट्व है तो नेगिट्व को पोजिट्व करने के लिए प्रोज नी जाती है यड़ो इसकी हम चार गुद डालते हैं इतनी चार से पांट कुद क्योंने पदाब आपने चीज आपने कार रखनी है टेबल पर एक जान जिसके देप डेंड़ पर रखिये और अब आपने क्या करना सब सब्सक्राइब से जागना गिलास को उठाना है और उठा कर डायरेक्ट क्या करना आपको अब गिलास को मैंने उठा कर पहले क्यों पिया थाकि विस्वास हो अगले को कि क्यों कि मैं अभी से जी को यह विश्वास दिलाना चाहता हूं कि जो चीज मैंने इसमें डाली है वो पीने लाइख है और आपके सरी के लिए सब्सक्राइब काम आदे वाली चीज है तो अभी से जी को बोलो को सरब आभी लीजी अब मैंने एक बात एक बात बहुत बोली भी इनको क्या बोली मैंने इनको क्या भी लीजी लीजी इनोंने क्या ग्या पूरा हो अब खास्ते लेडी जों में तो जाना होता है क्या है कि दोस्तों ये विजनस का तरिका है आपने गिलास उत्ता करती पूरा प्या तो अगले वाला आदा ने रिखेगा वो भी पूरा प्येगा जोरा आपने इस लास को दोनों को एक निरतना है और बाते शुरू करनी है कि आप क्या करते हूं अब यह कुछ नहीं बोलेंगे ये तो पुछे कि चीज बहुत अच्छी लगें रही नहीं है ये क्या है मुझे बताओ मुझे बताओ मुझे बताओ और फोड़ी देर बार अंदर यह उसे कह लो तैब मेरे को खरीद मेरे को खरीद तो अब आए अब जैसे खरीदे गए रहे हैं तो ये खरीदिये गातो एे निगाते पुल्सी कितने की है पादिर फाक्ति ये स्ट्राइजेस कितने की है यो कि हमारी कंपणी के सारे पोड़की बढ़ चुकी है एक बार जोड़ा काली होनी चाहिए आपकी लिपनी बढ़ी है आपकी लिए साथ उठेगा और इदर ही आपको कितने मिलेगी एक सो पचीज एक सो पचीज कितना रिपनी घुट वाइब है एक सो पचीज एक सो पचीज गिने को ज option 4 sem और दुर्तr बीकेटी हो तुरे हैं हलोँ और वरो बोले बीकेटी हो करता फ्यूंड बीद cambi हलो यह यह एम बीद डोसफे नीर आ चुरी हों मतलब कहने का मतलब दोदो αυτό समान मिले दा न आपको ये पिलाने ओला यह फिलाने वाले तो आपको फीरी में कंपोड़ी दे लिए कैसे देगी वो बताएंगे आगे तो कहने का मतलर क्या है आज के बाद यह दोनों फोड़क यदि आपके पास में नहीं है तो फिर आप आयम सी करनी रहे हैं आप सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं क्योंकि आयम सी सिर्फ वह इंसार कर सकता है जिनकी पोकेट में यादि दोनों पॉड़क हैं वो आयम सी कास्के लिडर है आज के बाद कोई भी लिडरो और यह लोग बेटें आगे और शीट में जो देखना हैं तो यह दो पॉड़क हैं इनकी वज़े से कमा रहे हैं क्योंकि यह दो पॉड़क हर इंसान को प्रूशतार हैं और इस दोनों पॉड़कों जिस तरीके से आप अपने मुबाइल पॉ से दो बिट दूर नहीं हो सकते उसी तरह से यह दोनों पॉड़क से आपको अपना शरीर का अंग नान लिया तो आपका शरीर तो सब तरेगा एक अच्छी जिंदगी जीओगे लेकिन सामने हज़र अगों की भी जिन्दगी आप बदल देंगे और ये दो पॉड़क जो है आपका परिवाद की तो जिंदगी बदलेगी आपके बच्छों की जिंदगी बदलेगी लेकिन ये दो पॉड़क जो एक चीछ इस दुनिया में काई पर नहीं मिलती है वो है दुआ और वो पैसों से नहीं मिलती